हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नीमा और मैं स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। आज के इस video में मैं आपके साथ share करने वाली हूँ चार ऐसे गेम्स जो आपके छोटे बच्चे को, मतलब पाँच छः साल के बच्चे को बहुत पसंद आएंगे। ये आपके बच्चे की इंग्लिश भी Improve करेंगे, Maths भी Improve करेंगे, वर्ड्स को भी Improve करेंगे। तो video को पूरा ज़रूर देखिएगा और चारों को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहला जो गेम है वो है unscramble the letters to make words. अब यहाँ पर मैं बच्चे को हिंट भी दूंगी, मतलब जैसे ये एक मैंने एनिमल का नाम लिखा है, थोड़ा सा आगे पीछे हम वर्ड्स को कर देंगे और यहाँ पर मैंने उसे हिंट दिया है एन एनिमल। अब जब तक बच्चे को एनिमल्स नेम नहीं आएंगे वो इसे नहीं बना पाएगा। तो ये क्या है बेसिकली, ये है जेब्रा। तो ये बच्चे को दिमाग चलाने दीजिए। और व्हीकल, अब ये व्हीकल है और ये मैंने उसके वर्ड्स को आगे पीछे कर दिया है, अल्फ़ाबेट्स को। तो ये क्या है, ये है ट्रक। अ कलर, तो ये कलर नेम है। तो इस तरीके से जब हम हिंट देते हैं ना तो बच्चे के लिए थोड़ा सा हेल्पफुल हो जाता है। हेल्पफुल थोड़ा सा रखना पड़ेगा हमें क्योंकि अभी हमारा बच्चा छोटा है। इस तरीके से थोड़ी सी हेल्प कीजिएगा उसकी इसमें, क्योंकि जब तक बच्चे को इंट्रोड्यूस करते हैं ना हम, तो थोड़ी सी हेल्प की ज़रूरत होती है। बाद में जब बच्चे को समझ में आ जाता है तो वो बहुत जल्दी ये सब कर पाता है। नेक्स्ट जो है गेम वो Maths के लिए है। बेसिकली पाँच छः साल के बच्चे को एडिशन सब्सट्रैक्शन सिखा दिया जाता है। तो आप इस तरीके से बॉक्स बना के दे सकते हो, जैसे फोर प्लस फोर। अब फोर प्लस फोर कितना होता है, फोर फाइव सिक्स सेवन एट। क्या एट प्लस सेवन फिफ्टीन होता है? जी हाँ। अब देखिए four minus two, four minus two, तो कितनी फिंगर्स बची, टू फिंगर्स। क्या थर्टीन प्लस टू फिफ्टीन होता है? जी हाँ। फोर प्लस डैश थर्टीन, अब थर्टीन में से बच्चे को फोर माइनस करना है तो कितना आएगा, बताइए बताइए, कमेंट करके बताइए फटाफट से। ये आ जाएगा नाइन, I think nine ही आएगा। जी हाँ, नाइन ही आएगा। तो फोर प्लस नाइन इक्वल टू थर्टीन। तो इस तरीके से आप बच्चे को बॉक्स बना के दे सकते हो। नेक्स्ट जो मैंने दिया है ये भी एडिशन सब्सट्रैक्शन के लिए बेस्ट गेम है। इसमें हम क्या करेंगे, हम बच्चे को इस तरीके से लिख के दे देंगे कि वन नंबर पे आपको रेड कलर करना है, थ्री नंबर पे ब्लू कलर करना है। अब ये वन थ्री फोर हमने यहाँ पे डायरेक्ट नहीं लिख के दिया है, हम इसे सब्सट्रैक्ट करने के लिए देंगे या एडिशन करने के लिए देंगे। अगर आपके बच्चे को मल्टीप्लिकेशन सिखा दी गई है तो मल्टीप्लिकेशन के हिसाब से भी दे सकते हैं। जैसे नाइन माइनस टू यहाँ आएगा सेवन, तो सेवन पे हमें कौन सा कलर करना है, हमें करना है येलो कलर। एट माइनस फोर, तो एट माइनस फोर क्या होता है, फोर।
तो फोर पे हमें कौन सा कलर करना है? ग्रीन। तो कलरिंग भी करा रहे हैं हम, बच्चे को सब्सट्रैक्शन भी सिखा रहे हैं, एडिशन भी सिखा सकते हो आप, मल्टीप्लिकेशन भी सिखा सकते हो। तो ये गेम बच्चे के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाले हैं। चौथे गेम में मैंने क्या किया है, मैंने कुछ अल्फ़ाबेट्स लिख दिए हैं अलग अलग से। आप बहुत सारे लिख सकते हो ताकि बच्चे बहुत सारे वर्ड्स बनाएं। अब मैंने यहाँ पे बोला है बच्चे को, अच्छा इन अल्फ़ाबेट्स को मिलाओ और वर्ड्स बनाओ। अब बच्चा अपना दिमाग चलाएगा। तो जैसे ये है बी ए टी, तो बच्चा बना सकता है बैट। इसी तरीके से एम भी है तो एक राइमिंग वर्ड बन गया मैट। इससे हम बच्चे की राइमिंग वर्ड का भी टेस्ट ले रहे हैं, उसके दिमाग को भी चला रहे हैं कि वर्ड्स को बनाओ। इसी तरीके से टी आई एन टिन, एक हम बच्चे के लिए बना सकते हैं इसमें से एन ई टी नेट, है ना। बहुत ही आराम से आप बच्चे के लिए बना सक बच्चा बना सकता है बहुत सारे वर्ड। जैसे ये भी है टी ई एन, अभी मैंने पांच बनाया, हो सकता है आपका बच्चा इन्हीं वर्ड्स में से दस वर्ड बना दे। जैसे इन भी बच्चा बना सकता है, एम भी बच्चा बना सकता है। तो ये बहुत ही अच्छे गेम्स होते हैं बच्चे के दिमाग को तेज़ करने के लिए। चारों गेम्स बहुत यूज़फुल हैं, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। चारों में से आपको सबसे अच्छा कौन सा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। छोटे बच्चों के लिए और ऐसे गेम्स सीखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आते हैं बच्चों के लिए बहुत कुछ और बहुत ही यूज़फुल। वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you, thanks for watching.